अगर हम लोग बात करते हैं switching transient की, तो बेसिकली switching transient में जो transient वर्ड है उसका मतलब समझते हैं सबसे पहले। तो transient क्या होता है कि एक short burst of energy in a system due to sudden change in state. यानी कि अगर हम बात करते हैं पावर सिस्टम की, तो कभी भी अगर कोई सडन इवेंट होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने लोड लगा दिया, लोड हटा दिया। अगर घर की बात करें तो फ्रिज, जैसी आप फ्रिज को आपने कनेक्ट करा या फ्रिज को डिस्कनेक्ट कर दिया, एसी को तुमने ऑन करा या ऑफ कर दिया, कंप्रेसर को ऑन करा या ऑफ कर दिया, ये सारी तरीके के जो भी इवेंट होते हैं, तो इसकी वजह से क्या होता है, सिस्टम के अंदर सडन बर्स्ट ऑफ एनर्जी होता है, यानी कि शॉर्ट बर्स्ट ऑफ एनर्जी हमें देखने को मिलता है। हम क्या देखेंगे कि वोल्टेज, करंट और फ्रिक्वेंसी क्या होगा, एकदम से फ्लक्चुएट हो जाती है फॉर अ शॉर्ट मोमेंट, ठीक है। तो अगर जब भी इस तरीके का होता है, यानी कि जब भी आपको शॉर्ट मोमेंट के लिए एनर्जी में फ्लक्चुएशन दिखता है, उन सब चीज़ों को हम लोग कहते हैं transient. हाँ, इंपॉर्टेंट वर्ड यहाँ पे है शॉर्ट। अगर शॉर्ट से ज़्यादा हुआ यानी कि लॉन्ग टाइम के लिए हुआ तो इसे फॉल्ट की तरह कंसिडर करा जाता है। इसे हम लोग कभी और चर्चा करेंगे, अभी हम बात कर रहे हैं transient की, ठीक। तो यानी कि अगर तुमसे कहा जाए कि transient क्या होते हैं, तो शॉर्ट फ्लक्चुएशंस किसी भी इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी के, जब भी आप सडन चेंज करते हो उसकी स्टेट में, या फिर कह सकते हैं लोड को। तो ऐसा कब होता है, सबसे अच्छा एग्जांपल है जब हम बात करते हैं सडन चेंज की, तो सबसे कॉमन एग्जांपल है कोई चीज़ को स्विच ऑन करना, लोड को स्विच ऑफ कर देना, ठीक है। तो ये जो ऑन एंड ऑफ है, जब भी यहाँ पे यानी कि सडन चेंज अगर हो रहा है, अगर स्विच ऑन एंड ऑफ कर रहे हो, तो इस तरीके के जो इसकी वजह से जो transient आते हैं इनको हम लोग कहते हैं switching transient, ठीक। तो आइए समझ में आ गया, transient समझ में आ गया। Transient का मतलब एनर्जी में चेंज होना, फ्लक्चुएशन होना, जब भी आप सडन चेंज इन स्टेट करते हो। और अगर ये फ्लक्चुएशन सडन चेंज की वजह से, सडन चेंज मतलब अगर ये फ्लक्चुएशन स्विच के ऑन और ऑफ करने की वजह से आ रहे हैं, तो इसे हम कहते हैं switching transient, ठीक है। तो switching transient बहुत कॉमन होते हैं पावर सिस्टम में। कई बार हम लोग कैपेसिटर कैपेसिटर की वजह से आ जाते हैं कि हम लोग कैपेसिटर का इस्तेमाल करते हैं बेसिकली पावर सिस्टम में, कभी इंडक्टर का इस्तेमाल करते हैं पावर सिस्टम में। तो जब भी हम इंडक्टर या कैपेसिटर कनेक्ट करते हैं या डिस्कनेक्ट करते हैं पावर सिस्टम से, तो उनकी वजह से switching transient हमें देखने को मिलते हैं। नाउ बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हम लोग यहाँ पे इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं, तो इसका आंसर आता है transformer से, ठीक है। Transformer की अगर बात कर लें तो मैं एक नया transformer खरीद के लाए हो, सेकेंडरी पे कोई भी लोड नहीं लगाया है, लेकिन उसकी प्राइमरी साइड को तुम्हें सप्लाई से कनेक्ट तो करना पड़ेगा ना, तभी तो वो एनर्जाइज होगी। तो जब भी हम ये जो प्रोसेस होता है, यानी कि जब भी हम transformer को सप्लाई से कनेक्ट करते हैं, तो वहाँ पे क्या होता है, ये एक इवेंट की तरह वर्क करता है, यानी कि स्विच है यहाँ पे, और ये स्विच क्या कर रहा है, ये बेसिकली कनेक्ट करने का काम कर रहा है transformer की प्राइमरी को सप्लाई से। तो जब भी transformer की प्राइमरी को हम लोग सप्लाई से कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे जन्म होता है switching transient का, ठीक है। तो जब भी हम transformer की प्राइमरी को सप्लाई से कनेक्ट करते हैं तो वहाँ switching transient आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक। और ये जो switching transient होते हैं, इनका इनको एक नाम दिया जाता है, इनका एक बहुत ही डिजास्टर्स इफेक्ट होता है, या कह सकते हैं डैमेजिंग इफेक्ट होता है, और इसको नाम देते हैं हम लोग doubling effect, ठीक है। इसके ऊपर हम इस पूरे लेक्चर के अंदर चर्चा करेंगे। मेरा नाम pranjal है और आज इस पूरे लेक्चर के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं doubling effect के बारे में। ये बेसिकली कई पार्ट में इसको बताऊंगा मैं, क्योंकि doubling effect बहुत इंपॉर्टेंट फिनोमेना है। इसकी हम लोग थ्योरेटिकल एनालिसिस करेंगे, फिर हम लोग मैथमेटिकल एनालिसिस करेंगे, और बाद में हम लोग कई पार्ट्स में इसको मैंने बेसिकली तैयार किया है इस पूरी लेक्चर को doubling effect के।
और इसके ऊपर हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें सीखने को मिलेंगी ट्रांसफार्मर के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं यहाँ पे मैग्नेटिक इनर्शिया को सबसे पहले समझते हैं। अगर आपको doubling effect सीखना है तो मैग्नेटिक इनर्शिया आपको समझ में आना चाहिए। नाउ अब ये क्या होता है, अगर हम बात करते हैं ट्रांसफार्मर की, अगर आपने ट्रांसफार्मर की प्राइमरी साइड में सप्लाई लगाई तो सप्लाई लगाने क्या होगा, सप्लाई जैसी आप लगाओगे तो एक फ्लक्स सेटअप हो जाएगा। नाउ इंपॉर्टेंट पार्ट आ जाता है कि it takes time to magnetize the core of transformer. ये एक टैगलाइन है, मतलब जैसे ही तुमने सप्लाई को कनेक्ट करा ट्रांसफार्मर से तो ऐसा नहीं होगा कि बिल्कुल इंस्टेंट ही कि आपने एकदम चुटकी बजाई और पूरा कोर जो है वो मैग्नेटाइज हो गया, नहीं, ठीक है, वो कुछ टाइम लेगा। ये होता ही है क्योंकि जब हम लोग जैसे ही हम लोग सप्लाई को बेसिकली जब अगर प्रोसेस के ऊपर ध्यान दो तो जैसे ही तुम सप्लाई कनेक्ट करोगे तो कोर जो होगी उसके मैग्नेटिक डायपोल्स होंगे, वो धीरे धीरे अपने आप को अलाइन करना शुरू करेंगे और थोड़े टाइम में पूरी की पूरी कोर जो होगी वो मैग्नेटाइज हो जाएगी, ठीक है। लेकिन इट टेक्स टाइम क्योंकि सारे पोल्स, पोल्स को, डायपोल्स को सॉरी, अपने आप को अलाइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसी को नाम दिया जाता है मैग्नेटिक इनर्शिया। यानी कि जब भी हम बात करते हैं किसी भी इंडक्टर की, तो जब भी हम उसको स्विच ऑन करते हैं, यानी कि जब भी हम एक डिस्चार्ज इंडक्टर को किसी सप्लाई से कनेक्ट करते हैं तो वो अपनी स्टेट को मेंटेन रखता है, मैग्नेटिक फ्लक्स को मेंटेन रखता है थोड़ी देर के लिए, उसके बाद उसमें चेंज आना शुरू होता है और इसी को हमने नाम दिया है मैग्नेटिक इनर्शिया का, ठीक है। यानी कि इसका क्या मतलब हुआ, यानी कि अगर हमने स्विच को क्लोज करा है टी इक्वल टू जीरो पे, तो ऐसे केस में कोर की flux at T equal to zero पे तो जीरो होगी, धीरे धीरे समय के साथ वो कोर की फ्लक्स जो होगी वो बनना शुरू होगी और इसी को नाम दिया जाता है मैग्नेटिक इनर्शिया। आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। इंपॉर्टेंट टर्म है मैग्नेटिक इनर्शिया, समझ में आ गया। आगे चलते हैं। अब इसका काम क्या है, तो जरा हम इसको समझते हैं वोल्टेज की वेवफॉर्म से। मान के चलते हैं हमारे पास एक साइनुसॉइडल वोल्टेज है कुछ इस तरीके से, और ये हमारा है वोल्टेज। नाउ अगर हम बात करते हैं वोल्टेज किसी भी इंडक्टर कॉइल की, यानी अगर ट्रांसफार्मर की बात करें और एक आइडियल ट्रांसफार्मर ले लें जिसके अंदर जैसी मैंने बटन ऑन करा तुरंत ही कोर फ्लक्स, उसके अंदर फ्लक्स जो है वो सेटअप हो जाए। अगर ऐसा केस होता तो हम जानते हैं कुछ इस तरीके की वेवफॉर्म मुझे मिलती, 90 डिग्री लैग करते हुए मुझे मिलती आइडियल फ्लक्स की वेवफॉर्म, क्योंकि हम जानते हैं कि कोर अगर इंडक्टर की बात करते हैं तो वोल्टेज और फ्लक्स के अंदर 90 डिग्री का डिफरेंस होता है, तो ये बेसिकली इस तरीके की वेवफॉर्म मिलती, ठीक है। अब अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे, अगर मैंने स्विच ऑन करा यहाँ पे, यानी कि ये तो हो गई आइडियल फ्लक्स। अब हम बात करेंगे प्रैक्टिकल कैसा होता है, मतलब एक्चुअल में क्या होता है। तो अगर मान लेते हैं मैंने टी इक्वल टू जीरो पे स्विच ऑन करी सप्लाई, जब वोल्टेज मुझे जीरो मिल रहा था, एट डेट इंस्टेंट फ्लक्स कितना होना चाहिए कोर में, माइनस फाइव एम। इसका क्या मतलब हुआ कि जिस समय हमने सप्लाई को ऑन करा और उस समय अगर वोल्टेज जीरो हुआ तो फ्लक्स जो पूरी कोर है उसके अंदर फ्लक्स कितना होना चाहिए था, उसके अंदर तुरंत ही एट डेट इंस्टेंट पूरे के पूरी कोर में माइनस फाइव एम, यानी कि अपोजिट डायरेक्शन में मैक्सिमम फ्लक्स सेटअप हो जाना चाहिए था। लेकिन अभी मैंने पीछे आपको बताया एक होता है कॉन्सेप्ट होता है मैग्नेटिक इनर्शिया का, यानी कि जब आप सप्लाई को ऑन करते हैं तो माइनस फाइव एम ना होके जीरो पे फ्लक्स होगा और थोड़ी देर में अपने आप को वो गेन करेगा। तो ऐसे केस में क्या होता है, इस वजह से यानी कि मैग्नेटिक इनर्शिया की वजह से जो हमारा जो एक्चुअल वेवफॉर्म मिलती है कोर के फ्लक्स की, वो कुछ इस तरीके से मिलती है। यानी कि हुआ क्या इसमें, ये जो माइनस फाइव एम आप देख रहे हो ये अपने आप को शिफ्ट कर लेता है, इसकी वजह से पूरी वेवफॉर्म क्या होती है, ऊपर शिफ्ट हो जाती है। और ऊपर शिफ्ट होकर मुझे कुछ इस तरीके से यानी पीक वैल्यू जो मिलेगी वो फाइव एम और, और एक और फाइव एम, यहाँ से कॉन्सेप्ट आता है टू फाइव एम का। आई होप समझ में आ गया होगा। तो अगर मैं इसको देखो आपको समझाऊं तो ये जो माइनस फाइव एम था यानी कि कोर का फ्लक्स होना चाहिए था यहाँ से जब हमने टी इक्वल टू जीरो पे स्टार्ट करा, लेकिन होता क्या है due to magnetic inertia, magnetic inertia के कारण क्या हुआ, मैग्नेटिक इनर्शिया के कारण हमारा जो कोर का फ्लक्स था वो जीरो से स्टार्ट हुआ, यानी कि फ्लक्स कहाँ से स्टार्ट हुआ, जीरो से। तो अब जीरो से स्टार्ट हुआ तो क्या होगा, धीरे धीरे वो क्या करेगा, जब पीक वैल्यू पहुंचेगी तो ये जो माइनस फाइव एम से स्टार्ट होना था और ये जीरो से स्टार्ट हुआ तो ये माइनस फाइव एम रिफ्लेक्ट होता है उसकी पीक वैल्यू पे, यानी कि जिस समय यहाँ पे कर्व पहुंचेगा पाई पे, ठीक है, तो जिस समय आप पाई पे पहुंचोगे ऐसे टाइम पे क्या होगा, जिस समय नॉर्मल फ्लक्स की आइडियल फ्लक्स की वोल्टेज फाइव एम, मतलब फ्लक्स की जो वैल्यू है वो फाइव एम होनी चाहिए थी, वहां पे तुम्हें जो प्रैक्टिकल वेव फॉर्म है ये है तुम्हारी प्रैक्टिकल यानी कि actual practical flux wave form. तो प्रैक्टिकल फ्लक्स जो होगा कोर में वो कितना हो जाएगा, टू फाइव एम हो जाएगा, ठीक है, टू फाइव एम। और ऐसा क्यों हुआ, ऐसा हुआ मैग्नेटिक इनर्शिया की वजह से, ठीक। तो मैग्नेटिक इनर्शिया की वजह से क्या हुआ, ये जो माइनस फाइव एम से शुरू होनी चाहिए थी जीरो से हुई, तो भाई ये कहाँ जाएगा, ये रिफ्लेक्ट होने लगेगा पीक वैल्यू पे। तो ये जो पीक वैल्यू पर रिफ्लेक्ट होने लगता है, जिसकी वजह से जो तुम्हारी पीक पे फाइव एम की जगह टू फाइव एम मिलने लगता है, इसको हम लोग कहते हैं doubling effect. This is what we called doubling effect, ठीक है। आई होप चीज क्लियर हो गई होगी, doubling effect एकदम समझ में आ गया होगा। ये है थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट, आगे वाले समय में हम लोग मैथमेटिकल भी सीखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, पर अभी आपको थ्योरेटिकल पता होनी चाहिए, ठीक। तो अगर तुमसे पूछता है कोई भी doubling effect क्या होगा, तो सिंपल सी बात है, अगर आप जीरो वोल्टेज पे क्लिक कर देते हो तो ऐसे केस में कोर का फ्लक्स माइनस फाइव एम से शुरू होना चाहिए था, लेकिन मैग्ने-, मैग्नेटिक इनर्शिया के कारण ये जीरो से स्टार्ट होगा और ये जो माइनस फाइव एम की वैल्यू ये रिफ्लेक्ट कब होगी, ये तब रिफ्लेक्ट होगी जब आपकी पीक वैल्यू पर पहुंचेगी। तो ये क्या हुआ, ये तुम्हारे इसी की वजह से क्या होता है, कर्व तुम्हारा ऊपर शिफ्ट हो जाता है, देख सकते हो आप लोग। तो ये जो कर्व ऊपर शिफ्ट हुआ है तो ये रीच भी होगा। हालांकि बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, transient है ये। transient का क्या मतलब हुआ कि एक दो साइकिल में तो ये रहेगा, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे अपने आप को ये आइडियल वैल्यू में सेटल कर लेगा, ठीक। तो ये जो तुम्हें टू फाइव एम देखने को मिल रहा है मैग्नेटिक इनर्शिया के कारण, ये शुरुआत की कुछ साइकिल्स में रहेगा या कुछ हाफ साइकिल में रहेगा, लेकिन उसके बाद क्या होगा, धीरे धीरे ये सेटल हो जाएगा। इसीलिए इसको हम लोग कहते हैं transient. ये एक transient है, ना कि फॉल्ट है। अगर ये टू फाइव एम हमेशा बना रहता, यानी कि हर पूरी हमेशा बना रहता, तो इसे हम कहते हैं फॉल्ट। लेकिन क्योंकि ये टू फाइव एम यानी कि जो doubling effect है ये केवल एक दो साइकिल में होता है, यानी कि थोड़ी देर के लिए ही होता है, इसीलिए इसको transient का नाम दिया जाता है। तो बात समझ में आ रही होगी। तो transient का नाम क्यों दिया जाता है doubling effect, क्योंकि ये कुछ साइकिल में ही होता है, यानी कि वन टू टू साइकिल में इसके बाद ये सेटल डाउन हो जाता है धीरे धीरे करके, ठीक। तो I hope doubling effect समझ में आ गया होगा, कितनी देर तक रहता है ये समझ में आ गया होगा। नाउ अगर यहाँ पे बात कर लें doubling effect क्यों आया, ये भी समझ में आ गया होगा, due to magnetic inertia. Now अगर हम अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की क्या है, यानी कि कौन कौन से इफेक्ट होते हैं doubling effect होने के कारण क्या असर पड़ता है, तो इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही डेंजरस इफेक्ट है, इसको सीखते हैं। अगर मैं बात करता हूँ बी एच कर्व की ट्रांसफार्मर की, तो बी एच कर्व आपको पता है कि कुछ पोर्शन उसका लीनियर होता है, कुछ पोर्शन उसका नॉन लीनियर होता है। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे, तो जो अगर शुरुआत के पोर्शन की बात करता हूँ तो आप देख सकते हो लीनियर लाइन है, यानी कि लीनियर है, और ऊपर वाला जो पोर्शन है यानी कि फार एंड का वो क्या नॉन लीनियर हो गया। नाउ अगर हम बात करते हैं फाई एम की, तो ट्रांसफार्मर जो हमारे डिजाइन करे जाते हैं वो इस तरीके से डिजाइन करे जाते हैं कि उनके अंदर फ्लो होने वाला मैक्सिमम फ्लक्स सेटअप होने वाला लीनियर रीजन में रहे। अगर लीनियर रीजन में है तो इस लीनियर रीजन खास बात क्या होती है, हाई वैल्यू ऑफ फ्लक्स को सेटअप करने के लिए स्मॉल मैग्नेटाइजिंग करंट की जरूरत पड़ेगी। यानी कि जैसे कि हम जानते हैं ट्रांसफार्मर के अंदर नो लोड करंट कितना होता है, five to six percent of full load current, ठीक। तो ऐसा क्यों हो पाता है, यानी कि कोर में फ्लक्स तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन उसको फ्लक्स को बनाने के लिए करंट जो है वो बहुत ही कम चाहिए। रीज़न क्या है, हम लीनियर रीजन में है, लीनियर रीजन में है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पे जो नो लोड करंट है, छोटे से नो लोड करंट से बहुत ही हाई फ्लक्स सेटअप हो जाता है। लेकिन अगर क्या होता है, doubling effect होने के कारण क्या होता है, फाई एम की वैल्यू टू फाई एम चली जाती है। ना अगर टू फाई एम की बात करो तो टू फाई एम कहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, आपके नॉन लीनियर रीजन में। अब देखो अगर two phi M non linear region में जाएगा तो इसके लिए हमें कितना मैग्नेटाइजिंग करंट चाहिए होगा, I naught two magnetizing current मान लेते हैं। नाउ तुम देख सकते हो कितना बड़ा गैप है, और ये कितना बड़ा गैप है, ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा गैप है, ये है फिफ्टी टू सिक्सटी टाइम्स। यानी कि अगर हम बात करते हैं आई नॉट टू की, तो आई नॉट टू जो होगा यानी कि doubling effect के कारण जो मैग्नेटाइजिंग करंट ट्रांसफार्मर में चाहिए होगी वो फिफ्टी टू सिक्सटी टाइम्स चाहिए होगी magnetizing current in case of normal transformer. यानी कि अगर हमारे ट्रांसफार्मर के अंदर जो बहने वाला फ्लक्स है वो फाई एम रहता तो वहां पे जो मैग्नेटाइजिंग करंट चाहिए होती उसके पचास से साठ गुना ज़्यादा मैग्नेटाइजिंग करंट चाहिए होगी अगर doubling effect हो जाता है तो। यानी कि doubling effect से क्या हुआ, टू फाई एम हो गया, फ्लक्स की वैल्यू जो फाई एम रहनी चाहिए थी पीक फ्लक्स वो टू फाई एम हो गया, थोड़ी देर के लिए सही पर हुआ है। इसके कारण मुझे आई नॉट टू यानी कि जो मैग्नेटाइजिंग करंट है वो आई नॉट टू चाहिए होगी, और ये आई नॉट टू जो होगा फिफ्टी टू सिक्सटी टाइम्स होगा आई नॉट वन के। अगर मैं बात करता हूँ इसका कंपैरिजन करता हूँ फुल लोड से, तो ये basically five to six times full load current होती है। ये आप सोच सकते हो कितना ज़्यादा मैग्नेटाइजिंग करंट की जरूरत पड़ेगी अगर doubling effect तुम्हारे ट्रांसफार्मर में हो गया। और अगर doubling effect हो जाता है और पाँच से छः गुना फुल लोड करंट तुम्हारा ट्रांसफार्मर मांग लेता है बिना लोड कनेक्ट हुए, तो ऐसे केस में सर्किट ब्रेकर लगे होते हैं। सर्किट ब्रेकर को लगेगा कि ये फॉल्ट हो गया है और वो फॉल्ट की तरह इसको ट्रीट करेंगे और सर्किट ब्रेकर ट्रिप हो जाएगा। सर्किट ब्रेकर ट्रिप होने से क्या होगा कि तुम्हारा सिस्टम बंद हो जाएगा, यानी कि ट्रांसफार्मर डिस्कनेक्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा। तो यानी कि बेसिकली हुआ क्या, अगर हमारे ट्रांसफार्मर को मैंने ऑन करा टी इक्वल टू जीरो, यानी कि जिस समय वोल्टेज वेवफॉर्म हमारी जीरो पे थी, तो ऐसे केस में doubling effect हुआ और doubling effect होने से क्या हुआ कि ट्रांसफार्मर तुम्हारा उसकी जो मैग्नेटाइजिंग करंट थी वो पाँच से छः गुना फुल लोड करंट मांगी गई। ऐसे में सर्किट ब्रेकर ने उसे फॉल्ट की तरह करा और सर्किट ब्रेकर ट्रिप कर दिया। नाउ इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे ही तुम ट्रांसफार्मर को कनेक्ट करने चलोगे doubling effect होगा और पूरी लाइट बंद हो जाएगी, मतलब वो सिस्टम से डिस्कनेक्ट हो जाएगा।
फिर से तुम उसको सर्किट ब्रेकर को वापस से ऑन करोगे, कनेक्ट करोगे, फिर से जैसे तुम ट्रांसफार्मर कनेक्ट करने चलोगे doubling effect होगा और फिर से सर्किट ब्रेकर डिस्क्लोज हो जाएंगे, ओ सॉरी ओपन हो जाएंगे, और इस तरीके की प्रॉब्लम चलती रहेगी। यानी कि कभी भी तुम ट्रांसफार्मर को अगर तुम जीरो, जीरो वोल्टेज पे ट्रांसफार्मर कनेक्ट करने की कोशिश करोगे तो वहाँ पे doubling effect होता रहेगा और वहाँ पे सर्किट ब्रेकर ट्रिप होते रहेंगे। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और इसकी वजह से भाई वाइंडिंग भी डैमेज हो सकती है, क्योंकि fifty to sixty times magnetising current आ रहा है। आप सोच सकते हो कितना ज़्यादा करंट की डिमांड हो रही है, जबकि अभी तो लोड लगाया ही नहीं है, सही है, विदाउट लोड ऑन करा है तब इतनी डिमांड है। तो ये सोच सकते हो कितनी ज़्यादा दिक्कत की बात है। और ये कैसे सॉल्व होगी, यानी कि क्या एक ऐसा तरीका है हमारे पास कि हम ट्रांसफार्मर को ऑन करें और सर्किट ब्रेकर ट्रिप ना हो, यानी कि उसके अंदर doubling effect ना हो, कैसे रोक सकते हैं और मैथमेटिकली doubling effect क्या होता है, इन सब चीज़ों को हम लोग आने वाले लेक्चर के अंदर चर्चा करेंगे। बड़ा ही इंटरेस्टिंग सीरीज होने वाली है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा, ठीक है। आई होप ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा। इसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसके अंदर हम मैथमेटिकल एनालिसिस करेंगे और सीखेंगे कि किस तरीके से हम लोग doubling effect को रोक सकते हैं, कहाँ पे दिक्कतें हैं, क्यों doubling effect बार बार आ रहा है और कहाँ से, यानी कि किस टाइमिंग पे स्विच ऑन करें कि हमारा doubling effect गायब हो जाए। आपने अपना कीमती समय दिया, उसके लिए धन्यवाद।